हारू फीक्स सैमसंग M11 आटो रोटेट नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तेकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस में आटो रोटेट स्क्रीन प्रॉब्लम सॉल्फ किसी कर सकते हैं अगर दोस्तों आटो रोटेट यहां पर काम नहीं कर रहा है मान लिजे दोस्तों आप यहां पर आपकी डिवाइस में तो आप दोस्तों इस वीडियो को आन तक जरू देखेगा मैं आपको इस तेबाइस तेब इसका सॉलूशन तो आपका जो यहां पर प्रॉब्लम आ रहा है फिक्स हो जाएगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें और अगर आप ओनलाइन पेसा कामाना चाहते ह और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेच कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर अगर ऑटो रोटेट काम नहीं कर रहे तो आप अपने दिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए दोस्तों अगर सेम प्रॉब्लम है तो आपको दोस्तों नेक्स्ट सॉलुशन करना होगा तो नेक्स्ट सॉलुशन पर दोस्तों यहां पर आपको करना क्या है तो आप दोस्तों अपने रिसेंट बटन पर क्लिक करें रिसेंट बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जितने करने के बाद दोस्तों दुबारा से रिचेक करके देखे कि आपका प्रॉब्लेम सॉफ्ट हुआ है या नहीं हुआ है अगर उसके बाद भी दोस्तों प्रॉब्लेम आ रहा है तो आप जाए दोस्तों अपने मुबाइल के सेटिंग पर डाउन करते हुए दोस्तों जाए जेनरल मेनेचमेन पर एंड रिचेक कीजिए और रिचेक पर क्लिक कीजिए अपना प्रेटर्न यहाँ पर बढ़ दिजए प्रेटर्न पासवर्ट जो भी आपने सरीट क्या हुआ है उसको एड करने के बाद सारे सेटिंग रिसेट हो जाएगा तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है ओन कीजिए अपना पोट्रेट मोड को यानि के ऑटो रोटेट ओन करने के बाद दोस्तों दुबारा से चेक करके देखे सौर्फ हो जागा आपका प्रॉब्लम ठीक है बाई एनी चांस अगर दुबारा स से प्रॉब्लम आ जाते तो सिंप्ली जाये सोफ़वर अपडेट में जाके सोफ़वर को अपडेट कर लीजिए जैसी दोस्तों आपका सोफ़वर अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम भी उसी वक्ट फिक्स हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से दोस्तों आप ऑटो चाची।